अभी बज रहे हैं सुबे के साड़े साथ और आज तारीक की बात करें तो तारीक है 30 डिसेंबर 2020 तो गाइस आज फाइनली मैं जा रहा हूं एसी जगह जहां पर पूरी दुनिया जाना चाहती है बाबा महाकाल एश्वर के पास ओमकार एश्वर व्लोग काफी जदा इंट्र यहां से जाएंगे आमकार एश्वर और वहां का टूर आपको दिखाएंगे लगभग यहां से है 110 किलो मिटर सो पूरा व्लोग देखना आपको मज़ा आने वाला है तो फाइनली गाइस अभी हम है धामलोद में एंड आफ्टर रॉल 48 किलो मेटर हमने अभी ट्रेवल किया है विद बाइबस एंड यहां से आप लगभग साहाट से 70 किलो मेटर होगा पूरा व्लोग देखना आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है गाइस अभी तो किलो माने के बाद में जाते हैं Näंक जाते हैं इस के अंदर की ओर और वहां का हम आपको दिखाते हैं, तो एक चीज आपके सस्पेंस में थी मेरे साथ है, कुल्दिप धनारे, तो इसके साथ में मैं आया हूँ, तो चलिए गुमते हैं और पुरा व्लोग कंटिन्यू करना, तो कुल्दिप को लेना है अभी टोपा, तो कि ठंड बहुत ज़्यादा लगी हमको अभी आने में, तो यह देखते हैं कि कितने में कैसको टोपा मिलता है, कितने गाए, तो गईस जहां पर में उतरा था, वहां चापर अगर आप सीधा आएंगे, तो इस जगापर आएंगे यह बड़ा गेट है, इसके अंदर आने के बाद में, आपको यहां पर एक छोटा फूल दिखेगा, इसके साइड में भी एक फूल है, वहां पर भी हम जाएंगे, लेकिन फिलाल हमें अभी यह रास्ता मिला है, तो हम इस रास्ते से अभी जाते हैं, और वो उपर आप हैं, बाबा व अगेरा, ओके, तो यह आप नजारा एक बार देख लिए हाँ पर, पूरा जो है, ओमकवारिश्वर का नजारा है, नर्मदा, दोनों साइट नर्मदा है, बीच में पूल है, ओके, तो एक फूल के अगर बात करें, तो एक फूल उधर है, अगर हम कोशिश कर करने का रास्ता में आपको दिखाता हूं, और हम पूरा परिक्रमा करने का रास्ता में आपको दिखाता हूं, और हम पूरा परिक्रमा करने का रास्ता में आपको दिखाता हूं, और हम पूरा परिक्रमा करने का रास्ता में आपको दिखाता हूं, और हम पूरा परिक्रमा क आपको वहाँ पर मैं आपको ले करके चलूँगा और फिर हम आपको दर्शन करवाएंगे बाबा भोले नाथ के अभी गाइस कुछ इस तरीके का व्यूँ है और उधर वहाँ पर भी एक पूल है और यह हम अभी फिलाल इस वाले पूल पर खड़े हैं नीचे नर्मदा जी है देखिए आप दर्शन कर लीजिए अभी हम जा रहे हैं परिक्रमा की और और मैंने अभी बात की भहिया से तो उन्होंने ये कहा है कि लगबग 11 किलो मिटर की परिक्रमा है अगर आप अमकारशवर आते हो तो लगबग आपको 11 किलो मिटर की परिक्रमा करना पड़ती है और हिए रास्ता जाता है परिक्रमा की और जो मैंने आप को पूल दिखा है उसकुल से आपको भलता है इस तरीके का राष्त परिक्रमा की और जाने का तो आगे देखते हैं क्या कुछ होता है सबसे इंट्रेस्टिंग यार पर हो रहा है देखिए बंदर यहां पर आए हुए और मेरी तो जब से ज्यादा फट रही है देखिए इस तरीके का नजारा है हाँ अगर आप बाहर गुमने आते हो तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है अभी वह अंटे जी की थेली पाड़ दी हाँ बंदरों ने और यहां पर हम आपको लिखाएंगे और बहुत ज्यादा सीडिया है वो सीडिया हमें चड़ना पड़ता है उसके बाद में हम पहुच्छते ही उपर ऑके तो गई कुछ इस तरीके का रास्ता जाता है परिक्रमा की और और आगे देखते हैं क्या क्या होता है क्योंकि मैं लेकिन आगे देखते हैं क्या कुछ होता है जै बोलेनाथ एक दोर जै बोलेनाथ अभी तो फेर पता नहीं कि कितना हमने चल लिया है लेकिन जितना भी चले हैं हम तकने जैसे कंडिशन हो गई है लेकिन फिर भी हम जाएंगे उपर और पूरीवं करके ही आएंगे तरह हमने पूरी कर ली है अब आगे कितना और चलना है बेसिकली मुझे भी नहीं पता है लेकिन आपको ब्लोक के अंदर बने रहना है गाइस क्योंकि आप अगर महकालवगा के दर्शन करना चाहते हैं तो हम लाश में कराएंगे फिलाज तो आभी हम परिक्रमा करते हैं तो जो मुर्ती है वहाँ पर मैं आपको लेकर के चलता हूं रास्ते में आता है गाईस राधा क्रिष्ण मंदिर आगर आप राधा जी क्रिष्णा जी के दिवाने हो तो आप दर्शन कर सकते हो रास्ते में और उसके बाद में परिक्रमा कंटिनू कर सकते हो कुछ यहाँ पर प बहुत ज्यादा ठके हैं टकने के बाद में हम अब लेंगे गन्य का रस वह इसलिए के थोड़ी सी हमें एनर्जी चाहिए टिखेंड एनर्जी के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है पानी वगेराश पानी था लेकिन यहां पर गन्य की रषट की दुकान दूखी हमको तो हम गन्य का रस पिते हैं उसके बाद में पेंटिन्यू करते हैं तो फाइनली गैस बहुत ज़्यादा चलने के बाद में हम फाइनली उस लोकेशन पर आ गए हैं जहां पर मैं आपको ले जाना चाहता था यानि कि जो मुर्ती है आदी परिक्रमा पुरी होती है है यहां पर यह आपको पुद्रा उपर बेनन दिक्व जा एगा उसके बाद में हम चलते हें आगे और बस कुछी दूर है फिर उसके बाद में हमें जो बोलेनाथ की मुर्ती है वह आपको दिखाएंगे वहां का सेन DW कहए वहां की भीड दिखाएंगे क्या कुछ है आगे शिलिया देखते हैं गईस यह है गोरी सोमनात मंदिर जो किदर उपर है अगर आप जाना चाहो तो जा सकते हो सोमनात बबा के दर्शन करने के बाद में अब हम जाएंगे पाताली हनुमान मंदिर जो कि बेसिकली इनके पास में है यहाँ पर हनुमान जी लेटे वे नजर आएंगे आपको तो चले मैं आपको दर्शन करवाता हूं पंड़ी जी यहां का क्या इतियास है जो लेटे वे हनुमान जी पाताली लेटे अनुमान जी बोलते हैं इनको पाताल से लोटते समय राक्षस्नी ने उनको रोका था जो पाताली राक्षस्नी थी ना उनको पेर में दबा के विश्राम कर रहे हैं देखें कितनी सुन्दर यहां पर मूर्थी हैं हाँ को ऐस फाइनली हमने जो लेटे वे हनुमान जी थे उनके हमने दर्शन करवाया है आपको रुठी इतियास भी बता है मैंने तो अब हम चलते हैं यहां पर वो रही मूर्ती, तो गैस यह रही वो लोकेशन जिसके में बात करा था और इतने डाईव से मैंने इसे का वेट करवा था आपको तो गैस फाइनली यह था सियू जी की मूर्ती जिसके मैंने आपको दर्शन करवा दिये हैं अब आगे चलते हैं तिल किलोमेटर और जिसके बाद में हमारी यात्रा पूरी कंपलीट होगी और आगे क्या कुछ होता है व्लोग में बने रेना तो ही आपको पता चलेगा क्या होता है क्योंकि फिलाल की कंडिशन में मुझे भी नहीं पता है कि आगे क्या होने वाला है लेकिन जो कुछ भी होने वाला है इंट्रेस्टिंग होने वाला है आगे आम जो दूसरा पूले वो आपको दिखाने वाले हैं साथ में अगर पोसिबल हुआ केमरा अलाव हुआ तो जो महापर जो सिवलिंग है उसके भी आपको दर्शन कराऊंगा कोशिश जरूर करूँगा लेकिन अभी चलते हैं यात्रा कंप्लीट करते हैं आगे कसीन आप को दिखाता हूं देखो यह सीडियो भरा रास्ता है अगर आप परिक्रमा करते हो तो पूरा आपको निचे जाना है फिर उदर से गोम के पता नहीं कितना और दूर है अभी हम चलते हैं भहुत जादा दूर है बेसिकली सो ठकान लग रही है लेकिन फिर भी महाकालेश्वर की ताकत हमारे अंदर है ठीक है खुल दिफ सेल्फी अगरा ले रहा हुदर चलिए चलते हैं लाइक भाइक ठोक देना अपने परिवार के साथ में शेल कीजे वीडियो को अच्छे वीडियो के गलत वीडियो नहीं है ठीक है आगे चलते हैं और कंटिनू जरूर देखना आ पूराना मंदीर है बहुत ज्यादा पूराना मंदीर है अभी तो खेर आदा ठूटा हुआ है तो गाइस परिकर्मा करते वक्त बीच में बहुत पूराना मंदीर है तो गाइस अब आ गया है ओमकौरिश्वर डेम जहां पर भी पानी बहुत ही ज्यादा भरा हुआ है यहां से बस कुछ दूर चलना है हमें और उसके बाद में हम वापस पहुत जाएंगे उदर अभी हम चलते हैं प्राइचिन हनुमान जो मंदीर है उसके आपको दर्शन कराते हैं यह गाइस मंदीर अंदर का पाजिन दर्शन करने से जो भी संकट दूर भतते हैं और हर काम से तो होता हूँ और मैं इलाज में सुधारता हूँ अच्छा इलाज करते हो आपको किसी टाइप की परेशानी हो कुछ भी विमारी हो डॉक्टर से अगर नहीं सही हो रहा है तो बाबा सुधा देते हैं शाक्षात ब आई मोरा है साड़े पाँच तो तो तीन गंटे लगे हैं तो इसके वीच में थोड़ा सा आराम भी किया था तब कुछ किया था अगर आप फेमिली के साथ में आते हैं बहुत जाला मज़ा आता है अभी तो खेर हम दो ही जन थे साइड में देखी है नर्मदा जी है और वो अब हम जाएंगे महकाल के दर्शन करने के लिए वहाँ से हम सिदह इस पूल से वापस बाहर निकल जाएंगे यह था पूरा परिक्रम अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर कमेंट जरू करना हो सकता है इस वीडियो को मैं दो पार्ट में डालू लेकिन अ अच्छी लगी हो वीडियो तो भरू करना पर दोस्के साथ करना है चलते हैं आगे सो गैस यह है ओमकारेश्वर और देखिए काफी अच्छा नजा रहा है शाम का भी बज़रें हैं साड़े पांच सूरज के साथ में नर्बदा जी और नर्बदा जी के साथ में यहाँ पर न देखिए यहां का नजारा आप सबसे पहले यह एक डेम उमक्वारिश्वर डेम जिसको बोलते हैं तो फाइनली गईस उधर से मैं आपको बताया था कि इधर वाले फोल पर हम आने वाले हैं तो फाइनली हम इधर वाले फोल पर आ चुखे हैं वह वाला पूल आप जो से भी पोसिबल होगा मैं आपको दिखाने वारा तो फाइनली गईस जो पुझाबाट का जो समाने वह हमने ले लिया है अब हम जा रहे है महाकालेश्वर जो भरवान है वहां उनके बैशन के लिए तो यह रास्ता जाता है और पता नहीं वहां पर केमरा अलाव करते हैं य नहीं कि जाता है बाबा के दर्शन के लिए चलिए जैसा भी प्रॉशिबल होगा हम आपको दिखाएंगे अब है यह मंदिरे वह बुनात का कि तरह यह जो हो इस अब जया जा है तो गैस फैनलब यहां पर होता है हमारा व्लोग कंप्लिक हमने आपको लिखाया सुबह से निकले तेज साथ बजस अनुजी है और उसके बाद में पूरी परिक्रमा की रास्ते में क्या कुछ बॉद के बाद में के बाद में आपको महकाल के दर्शन भी दिक करवा दिये एस कोशिश करी मैंने और आपको दर्शन करवा दिये तो यह था हमारा ओमकारेश्वर का ब्लोग अगर आपको सच में पसल आये तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंड कीजिए कैसा लगा और जरूर शेयर करना अपने फेमिली इंबस के हाथ में और आ आई होप मुझे लगता है कि आपको जरूर से पच्छन आएगी मेरी पिछली वीडियो भी तो जरूर से सपोर्ट करना चलिए गाइस मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए खुश रहे और दूसरों को भी खुश रहे हैं टाटा बाद आई मिलते नेक्स लोग हुआ हुआ है